नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ हिना। आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश श्रमेव जयते। आज हम आपको लखनऊ के असंगठित श्रमिकों की बस्ती में ले जाएंगे। वहां उनके हालात कैसे हैं, श्रमिकों को कोई सरकारी सुविधा मिल रही है या नहीं, या फिर सरकार और अधिकारी सिर्फ हवाई दावे कर रहे हैं। हम वहां मौजूद श्रमिकों से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले लखनऊ में रहने वाले श्रमिकों के बारे में कुछ जानकारियां आपको दे देते हैं। श्रमिकों की जमीनी हकीकत आपको बताते हैं। लखनऊ मंडल में 4 लाख से ज्यादा असंगठित श्रमिक राजधानी में हैं। राजधानी में 1 लाख से ज्यादा श्रमिक हैं। श्रमिकों के पास रहने के लिए घर नहीं है, मलिन बस्तियों में रहने को मजबूर है। सरकार बहुत योजनाएं चला रही है, लेकिन हकीकत में श्रमिकों को कुछ नहीं मिल रहा। किसी भी तरह का सरकारी लाभ उन्हें नहीं मिलता है। राजधानी लखनऊ में असंगठित क्षेत्र के मजदूरों की भरमार है। ये मजदूर सुबह से लेकर शाम तक कड़ी मेहनत करते हैं और तब जाकर अपने परिवार का पेट भर पाते हैं। इन मजदूरों की जीवन शैली देखने के लिए हमारी टीम ग्राउंड पर पहुंची, जहां हमने श्रमिकों की दयनीय हालत देखी। आप भी देखिए खास रिपोर्ट।
लखनऊ में असंगठित श्रमिकों की हालत जानने के लिए हम पहुंचे उजरियाव गांव। श्रमिकों के आश्रयों के नजदीक पहुंचते ही हमें जो नजारा दिखा वो बहुत ही बुरा था। गांव के किनारे झोपड़ियों में श्रमिक रहने को मजबूर है। हर तरफ गंदगी का अंबार लगा हुआ है। यहाँ मजबूरी में रह रहे श्रमिकों को गंदगी की वजह से हमेशा बीमारियों का खतरा रहता है। सरकारी सुविधाओं के नाम पर यहाँ ढूंढने से भी नहीं मिली। साफ सफाई से लेकर कई तरह की अनियमितताएं देखने को मिली। घरों में चूल्हे से ही खाना बन रहा है। असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को लेकर एक बड़ा सवाल उठता है कि इन मजदूरों को सरकारी योजनाओं का कितना लाभ मिलता है।
हमने सरकारी योजनाओं को लेकर श्रमिकों से कुछ सवाल किए और जवाब हमेशा की तरह यही मिला कि आज तक कोई भी लाभ इन लोगों को नहीं मिला और ना ही मिला था, क्योंकि ना तो वह श्रम विभाग में पंजीकृत है और ना ही सरकारी योजनाओं की जानकारी है। मजदूरों की हालत क्या है और जमीन पर कितना काम हुआ है ये तो आपने देख ही लिया, लेकिन अधिकारी और सरकार अभी भी बहुत से दावे और वादे कर रहे हैं।
सामाजिक सुरक्षा का हम ये सिर्फ ये हम मदद करते हैं, पूरे उसमें अभी हम निर्णय नहीं कर पाए हैं। अभी जो उन्हें गंभीर सांघातिक बीमारी की अगर कोई शिकायत होती है तो उसका पूर्ण खर्च भवन संनिर्माण बोर्ड के माध्यम से उसकी प्रतिपूर्ति हम संबंधित श्रमिक को करते हैं। उसमें से उनके जो परिजन हैं, उनके बच्चे हैं, उनके पत्नी है, या अगर पत्नी पंजीकृत है तो उसके पति को भी ये सुविधा मुहैया हम कई सालों से करा रहे हैं और ये शासन इसमें बहुत गंभीर है। इस पे हम कार्रवाई नियमित रूप से पूरे प्रदेश में चल रही है भवन संनिर्माण कर्मकार बोर्ड द्वारा।
अधिकारी अपने दावे कर रहे हैं, लेकिन जमीनी हकीकत हमने आपको दिखाई है। जिन्हें सरकारी सुविधा क्या होती है ये नहीं पता, क्योंकि इन श्रमिकों को कभी इसका लाभ नहीं मिला।
असंगठित क्षेत्र के मजदूरों की क्या स्थिति है, किस तरीके से वो अपना जीवन यापन कर रहे हैं और किस स्थिति पर उनको लाभ मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, ये सब चीज़ दिखाने के लिए हम आज आपको उजरिया गांव में लेके आए हैं। लखनऊ क्षेत्र का ही एक गांव है और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं दूर दूर तक जो आपकी नज़रें जा रही हैं वहाँ पर मजदूर ही यहाँ पर रह रहे हैं और साथ ही साथ किस स्थिति में है, झोपड़पट्टी में रहते हैं लोग और लगातार दिन भर काम करते हैं और हाड़ तोड़ मेहनत के बाद अपने परिवार का कहीं गुजारा कर पाते हैं। बच्चे भी यहाँ पर बहुत संख्या में रह रहे हैं। तमाम तरीके से अपने गुजर बजर की जो चीज़ें होती हैं वो सब चीज़ें की जाती हैं। बहुत सारे लोग हैं यहाँ पर, उनसे हम जानेंगे क्या लाभ उनको मिलता है। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है इब्राहिम अली।
इब्राहिम जी, ये बताइए, सरकार तमाम तरीके से लाभ की योजना चलाती है, क्या कोई लाभ की योजना आपको मिली या कोई जानकारी है?
इस समय जो हम लोग को बहुत मुसीबत हो गया, जितना हम लोग कूड़ा कबाड़ के काम करते हैं इसमें सब हर माल के रेट घट गया, हम लोग को परेशानी बहुत बढ़ गया।
अगर बात की जाए, यहाँ पर एक श्रम विभाग होता है, वहाँ पर पंजीकरण होता है सबका और कई सारे लाभ मिलते हैं। क्या आपका पंजीकरण वहाँ पर श्रम विभाग का नाम सुना है आपने?
नहीं नहीं नहीं, वो तो ठीक है, लेकिन हम लोग जो यहाँ रह रहे हैं।
अच्छा, आपकी जानकारी में नहीं कि श्रम विभाग है यहाँ पर कोई?
नहीं, वो कोई जानकारी नहीं है।
बड़ी बात है। आपको पता है कि लखनऊ में एक श्रम विभाग है जो आप लोगों के लिए काम करता है?
नहीं नहीं सर, हम लोगों को तो पता नहीं है।
तो फिर आप लोग पंजीकरण भी आप लोगों का नहीं, आपका पंजीकरण हुआ है श्रम विभाग में?
नहीं हुआ, नहीं हुआ,
नहीं, नाम सुना है श्रम विभाग का?
नाम तो सुना है, नाम सुना मगर नहीं हुआ है।
हाँ। पंजीकरण नहीं हुआ है आपका। आप भी श्रमिक हैं, पंजीकरण करवाते हैं, जानते हैं श्रम विभाग क्या है, क्या लाभ मिलते हैं आपको?
नहीं जानते, नहीं जानते,
नहीं जानकारी।
कोई नहीं जानता सर।
यहाँ पर किसी को जानकारी ही नहीं है तो लाभ की तो बात ही छोड़िए। यहाँ पर कुछ महिलाएं भी हैं, उनसे हम जानेंगे कि किस तरीके से सुविधाओं की बात की जाए। क्या नाम है आपका?
आसमा।
यहाँ पर आप कूड़े का काम करती हैं, क्या आपको पता है कि सरकार तमाम तरीके से लाभ की योजनाएं लाती है?
हमें नहीं पता अभी तक।
पंजीकरण आप लोग करवाए हैं कि नहीं?
नहीं कराए।
इनका भी पंजीकरण नहीं हुआ, यानी कि यहाँ पर लगभग मजदूरों की स्थिति है। एक चीज़ जानना चाहेंगे, क्या कोई भी एक ऐसा व्यक्ति है जिसका पंजीकरण हुआ हो? कोई नहीं है। यहाँ पर कोई भी ऐसे व्यक्ति नहीं है जिनका पंजीकरण हुआ। एक चीज़ हम आपको और दिखाना चाहेंगे कि जो यहाँ पर घरों की जो स्थिति है, आप इधर देख सकते हैं कि जो धुआं सा दिख रहा है आपको, यहाँ पर पकाने की, भोजन पकाने की भी जो व्यवस्था है वो भी कहीं ना कहीं जो गैस की बात की जाती है, सिलेंडर की बात की जाती रही है, एलपीजी की, तो को कहीं ना कहीं वो भी नहीं मिल पा रही है, जिससे जो भोजन बनाने की व्यवस्था है वो भी प्रभावित होती है और तमाम तरीके से दिक्कतें हैं। बच्चे भी यहाँ पर हैं, बच्चों को शिक्षा क्या मिल पा रही है वह भी हम जानने का प्रयास करेंगे। बच्चों की अगर बात की जाए तो बच्चों को पढ़ाई लिखाई किस तरीके से होती है यहाँ पे?
बच्चा के पढ़ाई लिखाई जब बाहर के कोई कोई आदमी आते हैं, दूसरा दिन पढ़ाते हैं, वो खटपट खींच के वो लेके जब बाजा भाग बता देते हैं जब हमारी तुम्हारी अकाउंट पे पैसा आएगा। पैसा किसी को नहीं मिला है अभी तक, लेकिन पढ़ाई करते हैं, कभी कभी 6 महीना 3 महीना 9 महीना इसे पढ़ाते हैं और धोखा मार के वो पैसा उठा लेते हैं।
ये तो निसंदेह बेहद ही शर्मनाक है कि धोखे का जो व्यवसाय है, व्यापार है, वो नहीं होना चाहिए और ऐसे लोगों पर रोक भी लगनी चाहिए। और हम एक चीज़ बताना चाहेंगे और यहाँ पर लगभग जितने लोग हैं उनको ही बताना चाहेंगे कि सरकार बहुत सी योजनाओं को देती है। पंजीकरण करवाने के बाद अगर कोई भी व्यक्ति पंजीकरण करवाता है श्रम विभाग में जाकर तो उसको 14 प्रकार की योजनाओं के लाभ मिलते हैं, जिसमें बच्चे के जन्म से लेकर के तमाम तरीके से, चाहे उसकी पढ़ाई की बात रही हो, चाहे उसके विवाह की बात रही हो, बच्चियों को भी तमाम तरीके की सुविधाएं मिलती हैं, मेडिकल की भी सुविधाएं मिलती हैं, आवास की भी व्यवस्था है। कुल मिलाकर अगर कहा जाए तो एक समग्र चीज़, जो चीज़ें हो सकती हैं सारी चीज़ें मिलती हैं, बशर्ते उनको जो है श्रम विभाग में पंजीकरण कराना जरूरी है। अब देखने वाली बात होगी कि क्या यहाँ के लोग किस तरीके से जाते हैं और कितना पंजीकरण यहाँ के लोगों को हो सकता है। लगभग बताया जा रहा है कि यहाँ पर 3000 लोग हैं और ऐसे में बड़ी संख्या है कहीं ना कहीं उन असंगठित क्षेत्र के मजदूरों की जो लगातार अपना योगदान दे रहे हैं एक बेहतर समाज के लिए। वीडियो समीर के साथ आशीष सिंह, live today, लखनऊ।
अब श्रमिकों से जुड़ी एक विशेष जानकारी आपको देते हैं।
सरकार असंगठित श्रमिकों के लिए स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, मनरेगा, हथकरघा बुनकर योजना समेत कई योजनाएं चला रही है।
अगर आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं, हम तक कोई जानकारी असंगठित मजदूरों से जुड़ी पहुंचाना चाहते हैं तो हमें इस नंबर पर कॉल करिए।
असंगठित क्षेत्र से जुड़े मजदूरों की समस्याओं को हम तक पहुंचाने के लिए हमसे संपर्क करें। टोल फ्री नंबर 18001210199 या फिर आप हमें livetodayassignment@gmail.com पर मेल करें। आपको मिलेगा आपकी समस्याओं का समाधान।
रुकेंगे ब्रेक के लिए, ब्रेक के उस पार खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।